हमारी छोरियां छोरों से कम है क्या ये डायलॉग बिग बॉस सीजन 12 की कंटेस्टन सुर्भी राना पर एक दम फिट बैठता है हर बार बेबाकी से लोगों को जवाब देना अपने लिए स्टेंड लेने वाली सुर्भी राना सेमी फाइनलिस्ट बन चुकी है हाली के एपिसोड में एक कैप्टेंसी का टास्क हुआ था जिसमें रोहित और सुर्भी के बीच कॉंपटीशन था जिसमें घरवालों ने सुर्भी राना को घर का कैप्टन तो बनाया ही साथ ही उन्हें सीधा बिग बॉस ने सेमी फिनाले का टिकेट दे दिया जहां इस बात से कुछ घरवालों कुछ हो रहे हैं वहें कुछ ऐसे फैंस भी हैं जो सोचल मीडिया पर सुर्भी पर अपनी भडास निकालने में लगे हुए हैं आई ये दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स जबरधस्ति की समी फैनलist, who don't deserve right now, whatever she did last week with Dipika was totally mental behaviour most of the time she became captain because of Shiri Sanh, in return what she did with him, irritate and troll him, sorry to say but she is the one of the worst contestant in NBB history, please don't support her तो देखा आपने लोगों को रास नहीं आ रहा है कि सुर्भी राना सैमी फिनाले में डारेक पहुच गई है वैसे ये कोई पहली बार नहीं है जब एक बॉस में कुछ ऐसा हुआ हो इससे पहले सीजन 11 में भी जब पुनिश शर्मा को घर का पहला फाइनलिस्ट बनाया था तब भी सोशल मीडिया पर लोगों ने चम कर भडास निकाली थी वैर अब आप हमें कमेंड करके जरूर बताएं कि क्या आप सुर्भी राना के फाइनलिस्ट बनने से खुश है या नहीं कर दो, कर दो, कर दो, को दो कर दो